गाई पालन पोशु पालन देख सकते सेट बनाकर आने थोड़ा सस्ता वाला सेट बनाकर ये गाई पालन हो रहा है इसमें ज्यादा कुछ किया गया नहीं है ये दिख रहे हैं दूद निकालने वाला है दूद निकालने वाला मसीन मसीन के द्वरा निकाला जाता है दूद इतने सारे गाए ये सब गाए बस दुधारू गाए है यानि इस सारे गाए दूद देते हैं दूद देने वाले गाई ही क्योल रखा गया है, इस सेट में, सेट के आज़ी बाजु हरे भरे जो दीख रहा है वो यानि इसी के चारा है, यह दूद निकालने वाला मुशीन के दोरा दूद निकाला जाता है गाई उसे, और एक ड्राम में रखा जाता है, गाई दो पहर के समय है अभी, देख सकते हो, एकदम खुला एरिया में गाई पालन हो रहा है, चारो तरब से खुला है, कहीं पर भी कुछ धखा उआ नहीं है, चारो तरब खुला खुला है, इस तरह से गाई पालन किया जा रहा है, सुब़ साम दूध दूध जाता है यह गयों से दूध निकाला जता है अभी यह गय दोपर के समय हुआ तो बससे ही बेचय हुए है सारे गयों यह नालब बनाया गया है उपर शपरी बनाया गया है उपर याने जो नारिया के चप्पा होता है पत्ता होता है वो दिया गया है फर्ष्ट उसके बाद उपर में ये चारे कटिंग करने वाला मसीन है जो हरे चारा होता है गाय के लिए उसको कटिंग किया जाता है ये मसीन में करने वाला मसीन 3SP का मोटर लगा हुआ है बस्ति यह विली एलेक्ट्रिक मोटर से चलता है उसको शुबसाम क्तिंग करके गाय को खिलाए जाता है जह जो चारे देख रहे हरा चरा बड़ा बड़ा एसको छट्टा छट्टा टुकडा करके गाय को दिया जाता है या मसीन से कटिंग करके चारा देने के लिए बनाया गया है देख सकते हैं दोनों तरफ गायों के लिए खाते हैं बस चारा दे दो ये ड्राम रखा हुआ है ये ये देख सकते हो यानि गायों को जो सेट है रूम है उसके आजू बाजू इस तरह से चारे बहुत सारे चारे लगाया गया है किसी को काटके ले जाके बस गाय को खिलाया जाता है चारे घास है यह बड़े वाले घास इसको मेहनत ज्यादा करना नहीं होता है बस एक बार लगा दो और कटते जाओ एक तरफ से वो निकलते जाता है में दूसरी तरफ से कटे जाओ इस तरह से यह होता है